आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मिठाई के नाम हिंदी और इंग्लिश में, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके वेलेकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक पहुँच सके मिठाई, मिठाई को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मिठाई को इंग्लिश में हम कनफेक्शन कहते हैं जलेबी, जलेबी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जलेबी को इंग्लिश में हम फानल केक या सिरप फिल्ड रिंग्स कहते हैं रसगुल्ला, रसगुल्ला को इंगलिश में क्या कहते है, रसगुल्ला को इंगलिश में हम सिरप फिल्ड रोल कहते है, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन को इंगलिश में क्या कहते है, गुलाब जामुन को इंगलिश में हम सिरप फिल्ड बॉल कहते है, लड्डू, लड पनीर को इंगलिश में हम कोटेज चीज कहते हैं, मालपुआ, मालपुआ को इंगलिश में हम पानकेक या फ्लाप जाग कहते हैं, मलाई, मलाई को इंगलिश में क्या कहते हैं, मलाई को इंगलिश में हम क्रीम कहते हैं, पकवान को इंगलिश में क्या कहते हैं, पकवान को इंगलिश में हम ड्रेस्ट फूड कहते हैं, काजु कतली, काजु कतली को इंगलिश में क्या कहते हैं, काजु कतली को इंगलिश में हम कश्यू फाज कहते हैं गुजिया को इंगलिश में क्या कहते हैं गजर के हलवा को इंगलिश में हम क्या कहते हैं हीर, हीर को इंगलिश में क्या कहते हैं? हीर को इंगलिश में हम राइस पुडिंग कहते हैं? इमर्ती, इमर्ती को इंगलिश में क्या कहते हैं? इमर्ती को इंगलिश में हम इमर्ती कहते हैं? बर्फी, बर्फी को इंगलिश में क्या कहते हैं? बरफी को इंगलिश में हम Milk Based Sweet कहते हैं रबरी, रबरी को इंगलिश में क्या कहते हैं रबरी को इंगलिश में हम Condensed Milk कहते हैं नानखटाई, नानखटाई को इंगलिश में क्या कहते हैं नानखटाई को इंगलिश में हम ननखटाई कहते हैं मोदक, मोदक को इंगलिश में क्या कहते हैं? पेरा, पेठा को इंगलिश में क्या कहते हैं? सोन पापरी, सोन पापरी को इंगलिश में क्या कहते हैं? सोन पापड़ी को इंगलिश में हम स्वीट डोनट कहते हैं पेथा, पेथा को इंगलिश में क्या कहते हैं? पेथा को इंगलिश में हम मिस्टर मेलन कांडी कहते हैं